अब सबको ही पता होगा कि कोलकाता का सिचुएशन अभी क्या है। सिर्फ डॉक्टर मोमिता के साथ ही ऐसा नहीं हुआ है, ना जाने हर रोज़ कितने लड़कियों के साथ ये नाइंसाफ़ी होती है, रेप होता है, मर्डर होता है और बदले में जस्टिस के नारा लगाया जाता है, बट होता कुछ नहीं है, क्योंकि हमारा इंडिया का सो कॉल कानून, पुलिस, पॉलिटिक्स इतनी ज़्यादा भारी पड़ जाती है हम जैसे आम जनता पे कि हमें तो आवाज़ भी दब जाती है, हमारे आवाज़ तो पहुंचती ही नहीं है। हम चाहे कितना भी कैंडल लेके रास्ते पे चल जाए, हम चाहे कितना भी प्रोटेस्ट कर ले, कुछ नहीं होगा। सालों से साल वही सारे चीज़ चलती रहेगी, दस साल, ग्यारह साल, बारह साल, फिर क्या होगा? फिर भी कुछ नहीं होगा, क्योंकि हमारे इंडिया का जो लॉ है और जो यहाँ पे पॉलिटिशियन है वो सारे भारी पड़ जाती है। वो चीखती हुई, गूंजती हुई जो आवाज़ें हैं दब जाती है। जिस दिन डॉक्टर मोमिता के साथ आरजे कॉलेज में ये एक्सीडेंट हुआ, उस दिन साढ़े तीन हज़ार साढ़े तीन हज़ार लोगों ने हमला किया हॉस्पिटल में। उस टाइम पुलिस कहाँ पे थी? पुलिस आ जाती है अगर ड्राइविंग सीट में किसी लड़की को देखते हुए तो साइड में खड़ा होके एक घंटा पूछताछ करती है। उस दिन पुलिस कहाँ पे थी? उस दिन साढ़े तीन हज़ार लोग कॉलेज में घुस के इतना ज़्यादा तोड़फोड़ मचाया गया, हर एक सबूत को मिटाया गया। उस टाइम पुलिस कहाँ थी? कोलकाता का पुलिस कहाँ थी? ये सारे चीज़ प्लानिंग के साथ हुआ है। डॉक्टर मोमिता जिस दिन ड्यूटी पे थी उस दिन उन्होंने अपना फोर कलीग्स के साथ डिनर किया था। डिनर करने के बाद वो गई, बट उसमें से एक जो लड़की थी उसके साथ उनका कोई कहा सुनी हो गई थी और वो लड़की भी उनसे बहुत ज़्यादा जलती थी, क्योंकि डॉक्टर मोमिता एक बहुत ही बेहतरीन डॉक्टर भी थी, एक स्टूडेंट भी थी और बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट थी। उनका बिहेवियर बहुत ज़्यादा अच्छा था। और जो होता है, एक लड़की दूसरी लड़की का कामयाबी नहीं देख सकती है, जलन, पता नहीं और क्या, तो उसको जलन थी डॉक्टर मोमिता से, पता नहीं, और इसी चक्कर में वो भी शामिल थी इस क्राइम में। अभी तक माना जा रहा है कि डॉक्टर मोमिता के जब ये सारी चीज़ हो रही थी, वो लड़की ने पीछे से हाथ पकड़ा था। कैसी लड़की है, इतनी बेरहम कि इतनी दर्दनाक मौत अपने आँखों पे एक लड़की के ऊपर कैसे कर सकती है।
एक लड़की दूसरी लड़की को इतना कैसे नीचे गिरा सकती है? और तो और उनके घर पे कॉल करके बोला जाता है कि आपकी बेटी ने सुसाइड किया है। माँ बाप को तीन घंटा रोक दिया जाता है, गिड़गिड़ाने के बाद बेटी का मुंह देखने नहीं देता है, बोलता है कि हम लोग जांच पड़ताल कर रहे हैं, पर जांच पड़ताल कर रहे थे या फिर सबूत मिटा रहे। जांच पड़ताल अगर कर ही रहे तो तीन घंटा उस नंगा बदन को क्या तुम लोग देख रहे थे? जब बाप ने बेटी को देखा तो पूरा नंगा बदन पे उस हालत पे देखा, क्या बीती होगी उनके दिल पे। और आज सिर्फ डॉक्टर मोमिता का रेप हुआ, मर्डर हुआ, कल मेरा भी हो सकता था। मेरे साथ भी हादसा होते होते बच गई मैं। मैं किसी काम से सेक्टर फाइव से आ रही थी, बहुत ज़्यादा बारिश हो रही थी। अभी कोलकाता में वैसे भी दो चार दिन से बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है। ओला कैंसिल पे कैंसिल हो रहा था। फिर एक ओला बुकिंग हुआ, जहाँ मैं बैठी, बैठते ही जैसा हम सब लोग करते पहले ओटीपी देते हैं। ओटीपी देते ही सामने वाले लड़का था, सामने वाला लड़का बोलता है कि मैम यहाँ पे पुलिस पकड़ लेगी, और इतना ज़्यादा बारिश हो रही थी, मैं भी बहुत रश में थी, मैंने उतना नोटिस नहीं किया। आगे जाके लेते हैं। थोड़ा सा आगे बढ़ते ही हमको बोल रहा है मैम कितना फेयर दिखा रहा है। तो मैंने बोला फाइव हंड्रेड थर्टी टू रुपीज़। तो बोल रहे हैं मैम कैंसिल कर दीजिए। मैंने, मुझे लगा कि वो मुझे फिर उतार देगा, वो कैंसिल के बाद बोल रहे हैं। मैंने बोला भैया आप मुझे कैसे अभी कैंसिल करने बोल सकते हैं, तो आपने मुझे वहाँ पे पिकअप ही क्यों किया, तभी कैंसिल कर देते। बोले नहीं मैडम आप ऐसे ही कैंसिल कर दीजिए, आपका एड्रेस तक आपको हम छोड़ देंगे। हम लोग गाड़ी चलाते हैं, गरीब आदमी है, हम लोगों को मालिक थोड़ी ना इतना पैसा देते हैं, दो पैसा हम भी कमा लेंगे और आपको thirty I mean five hundred thirty two rupees देना नहीं होगा, आपको हम दो सौ में छोड़ देंगे। मेरा वहाँ पे मतलब मैं वहाँ पे मेरी फट गई। मैंने सोच लिया आज मैं घर नहीं पहुँचूंगी, क्योंकि ये सारे चीज़ जब होता है समझ में आता है। और ऑलरेडी डॉक्टर ममिता का ऑलरेडी पूरा कोलकाता में बात चल रही है, केस चल रही है, क्या हो रहा है नहीं हो रहा है, हर एक चीज़ चल रही है। तो हर एक लड़की फूक फूक के कदम रख रही है। और फिर जब ऐसा हुआ जब ऐसा बातें हुआ, पर वहाँ पे मैंने एक चीज़ किया, वहाँ पे मैं नर्वस नहीं हुई और ना उसको पता करने, क्योंकि हम लड़कियाँ क्या करते हैं, पैनिक हो जाते हैं, पैनिक करते हैं, चिल्लाना शुरू करते, काम तो कुछ नहीं होता है, सामने वाले आपको अटैक करता है। क्योंकि वो ड्राइविंग सीट पे था, अगर मैं कुछ भी ड्रामा करती, पूरा गाड़ी का कंट्रोल उसके हाथ पे है, वो लॉक करता, मैं गाड़ी तोड़ती या फिर शीशा तोड़ती, क्या कर पाती, मेरा तो वही दिन खेल ख़त्म हो जाता। मैं एकदम पूरा एकदम अच्छे से हंसते हुए, मेरे पास दो फ़ोन रहता है, तो मैंने क्या किया, दूसरा नंबर से मैंने अपने आप को फ़ोन लगाया और फ़ोन को साइलेंट करके अपने, मैं उससे बात करते करते एक बार, अरे भैया रुकिए रुकिए, मेरा ना दो, मेरी दोस्त फ़ोन कर रही है, एक मिनट, ऐसा बोल के मैंने उसको बात को काटा। काट के संग संग मैंने बोला, अरे तुम लोग कहाँ मुझे छोड़ के चले गए, ओ तुम लोग बारिश में रुके हुए हो, अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है, मैं भी तो जा रही हूँ, ठीक है तुम लोगों को मैं पिक कर लेती हूँ, तुम लोग रास्ते में ही हो, अरे मैं वही रास्ते में हूँ, ऐसा करके मैं बात को आगे बढ़ाया। सामने वाला बंदा मेरा बात को अच्छे से सुन रहा है। फिर मैंने बोला भैया मेरा दोस्त यहाँ पे, मेरा दो दोस्त है, उन लोगों को पिक कर लेते हैं। तो वो ना चालाकी से मेरे को पूछ रहा है, अच्छा कितना लड़का कितना लड़की है मैडम, गाड़ी में आ जाएगा सब? तो मैंने बोला अरे दो है, मेरी दो लड़की है, आ जाएगी आराम से। उसको लगा एक से तीन मिल रहा है मुझे, तो ये तो मेरा तो लॉटरी लग गई आज, ऐसा कुछ सोचा होगा, क्योंकि उसका तो कुछ इंटेंशन कुछ खराब ही होगा, अल्लाह जाने क्या था। फिर आ, पानी भी बहुत गिर रहा था, मैंने उसको बोला भैया यहीं पे रुकिए, पीछे ही है। और सामने ड्राइविंग सीट में था, पानी गिर रहा था, तो पीछे उसको भी सही से सब कुछ दिख नहीं रहा है, ठीक है। मैं वहाँ पे बोली भैया गेट खोलिए, वो लोग अब बस आ ही गए हैं। बस वो मुझे कंफर्म करना था कि गेट लॉक है कि, कि पूरा है, क्योंकि मैं हड़बड़ी में कुछ गलत कुछ करना नहीं चाहती थी। देन बोला हाँ रे मैम गेट तो खुला हुआ है, बुलाइए बुलाइए। ऐसा करके जहाँ मैंने, मैं हील पहनी थी, हील को मैंने खोला, खोल के गेट को खोलते मैंने इतना स्पीड से मैं भागी, इतना स्पीड से भागी मैं, मैं पीछे मुड़ के तो देखी नहीं, अंधे के जैसे भाग रही थी और रो भी रही थी मैं, मुझे कुछ नहीं दिख रहा था, ब्लैंक। और उस टाइम इतना बारिश हो रहा था, सामने से अगर कोई गाड़ी आके मुझे मार देता, स्पॉट डेट मेरा वहीं पे हो जाता। फिर मैं भाग, मैं एकदम भागी, सामने एक, सामने एक बहुत मतलब मैं भाग रही थी और फिर, फिर एक मतलब स्कूटी मेरा साइड से गया और मेरे को बोलते हुए मैंने सुना, मैं भागी ना, ए पगली, ऐसा करके ए पगली, क्योंकि मैं बहुत स्पीड से भाग रही थी, ठीक है, उसको पगली लगा। फिर मैं भाग भागी तो देखा एक जो सिगरेट चिप्स का दुकान छोटा छोटा नहीं होता है रोड के पास रहता है, वहाँ पे जाके मैं, वहाँ पे जाके मैं रुकी। तो वहाँ पे दो लड़की थी, दो लड़की थी, दो अंकल था, एक गाड़ी भी लगा हुआ था। फिर जिसका दुकान है वो बोला अरे बाबू क्या हुआ? मैंने बोला अरे मैंने किसी को कुछ पता नहीं चलने दिया क्योंकि क्या फ़ायदा है, तमाशा होता कुछ तो होता नहीं, तमाशा हो जाता और मैं और ज़्यादा, मैं उस टाइम मेरा मतलब मेरा दिमाग और नहीं चल रहा था। फिर मैंने कुछ नहीं, वो कुत्ता देख के मैं डर गई इसलिए मैं भाग के आई। तो अंकल ने फिर बोला अच्छा ठीक है बैठिए आप, पानी पिया। फिर मैं थोड़ी देर बाद अपने आप को कंट्रोल किया। फिर अब किसको फ़ोन करूँ, कुछ समझ में नहीं आ रहा था। फिर मैंने अपने बेस्ट फ्रेंड को कॉल किया, घबरा के बात नहीं किया, आराम से ही किया कि तू कहाँ पे है। तो बोला हम तो ऐसे ही घर पे ही है। मैंने बोला फ्री है? तो बोला हाँ। मैंने बोला सुन ना, मेरा ना आज पार्स लाना भूल गई मैं घर से, और देख आ, मैंने गलती से तीन बार आ तो गई थी, तब मैंने फ़ोन पे कर दिया था ओला पे, पर जाने के टाइम पे नहीं हो पा रहा है क्योंकि तीन बार मैंने पिन कोड अपना गलत डाल दिया जल्दी जल्दी में, अभी चौबीस घंटे के अंदर तो लॉक नहीं खोलेगा, तो तू फ्री है तो आना यहाँ पे, तुझको हम लाइव लोकेशन भेज रहे हैं। तो बोले ठीक है तू वहाँ पे रुक हम आ रहे हैं। वो आया, फिर मैं घर आई। घर आने के बाद उस टाइम मैंने मैंने पूरा रास्ता में हिम्मत रखा, वहाँ से निकली। फिर जब मैं घर आई तो सोच सोच के मुझे मतलब मैं ये सोच रही हूँ क्या मैं मेरा आज आखिरी दिन था, क्या मेरे साथ भी कुछ बुरा होने वाला था, या फिर वो जो हुआ दो घंटे में वो क्या था। मतलब समझ नहीं पा रही थी कि मैं क्या करूँ, किसको कुछ बोलूँ, किसी को क्या बोलूँ मैं। सच बोलूँ तो मैं अगर मर भी जाऊँ किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, इंक्लूडिंग मेरा फैमिली को भी। सो, मैंने किसी को कुछ फ़ोन नहीं किया। मैंने मैं बहुत उस टाइम में बहुत रोई, रो के थोड़ा हल्का हो गई, मैं बहुत रोई, नहाया। फिर मैंने सिक्योरिटी गार्ड को फ़ोन किया अपना बिल्डिंग का। फिर बोला अंकल आज के बाद से मेरा कोई भी पार्सल आता है, आप, मेरा तो ऑनलाइन पेमेंट ज़्यादातर होता है, कैश ऑन डिलीवरी नहीं होता है, तो जो भी पार्सल आता है आप सिग्नेचर करना, अपने पास ही रखना, मेरे फ्लैट तक किसी को भेजना मत विदाउट my permission, मुझे एक बार कॉल कर लेना आप। तो बोला ठीक है बेटा, बोला। फिर पर पर गाइस मैं कमज़ोर बिल्कुल भी नहीं हूँ, मैं बहुत स्ट्रांग हूँ, क्योंकि मैंने बचपन से इतना कुछ सहा है, मैं चट्टान बन गई हूँ, मेरे को कोई हिला नहीं सकता है। हाँ, मैं उस टाइम पे थोड़ा उस टाइम पे सोची थी कि मेरा ज़िंदगी ख़त्म, क्योंकि ऑलरेडी डॉक्टर मोमिता का इतना कुछ चल रहा था, झारखंड में रेप चल रहा था, इतना कुछ सुन रही थी। मैंने सोचा आज क्या मेरा ज़िंदगी का आखिरी दिन है। आज डॉक्टर मोमिता का रेप केस का नौ से दस दिन हो गया है। मैंने वीडियो नहीं बनाया क्योंकि मुझे वीडियो बनाना नहीं था। जिस दिन प्रोटेस्ट में भी गई थी उस दिन विश्व बांग्ला में वहाँ पे मैंने वीडियो बनाया था, वो मैंने शॉर्ट वीडियो में भी शेयर किया था, इंस्टाग्राम में शेयर किया था। बट ऐसे लॉन्ग फॉर्मेट वीडियो बना के कुछ भी डिस्कस करना इतना ज़्यादा सेंसिटिव चीज़ था ना, और इतना कुछ वहाँ पे जाके एक्सपीरियंस करना, लोगों का बातें सुनना, दिल एकदम रूह काँप गया था। कुछ बोलने के लिए बहुत कुछ है पर कुछ बो, बो, बोलने का हिम्मत नहीं हो रहा था, इसलिए मैंने वीडियो नहीं बनाया था। बट मैं दो दिन से सोच रही थी कि मैं अपना जो हुआ उस बारे में बात करूं, क्या मुझे बात करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए, मैं ये सारी चीज़ सोच रही थी। फिर मैंने सोचा मुझे बात करनी चाहिए, क्योंकि मेरा काम सिर्फ ये तो नहीं ना कि मैं अपना ब्यूटी रूटीन ये सारी चीज़ दिखा के आप लोगों को सिर्फ मोटिवेट करूं। मेरा काम, मेरा फ़र्ज़ ये भी है, मेरे पास एक प्लेटफॉर्म है, मेरा चैनल है, तो मेरा फ़र्ज़ भी ये भी है कि जितने सारे टीनेज जो भी सिस्टर्स मुझे देखती है, चाहे सौ लोग क्यों ना देखे, एटलीस्ट उन लोगों के तक मैसेज तो पहुंचे, उन लोगों को भी पता चलना चाहिए कि अगर ऐसा सिचुएशन हो तो कैसे खुद को पैनिक नहीं करना है, खुद को स्ट्रांग रखना है, मोबाइल को ऑन रखना है और अपने सामने वाले को स्माइल के साथ, इतना कॉन्फिडेंस के साथ बात करना है ताकि आपका दिमाग चले कि आप यहाँ से कैसे मुसीबत से स्मूथली निकल सको। अगर ऐसा कोई खुदा ना खास्ता किसी के साथ भी सिचुएशन आए। दैट्स वाई मैंने सोचा कि नहीं, ये वीडियो मैं बनाती हूँ। You know हमारे इंडिया में लॉ आप सबको पता है कितना बेकार है। हर दिन डॉक्टर मोमिता का केस एक हाईलाइट हुआ है। आरजे कॉलेज में जो इतना बड़ा तमाशा हुआ, वहाँ के जो प्रिंसिपल थे वो सेक्स रैकेट चलाते थे, वो आरडी रैकेट चलाते थे, वो ड्रग्स रैकेट चलाते थे। वो उनका बहुत पावरफुल है, उनका बहुत पार्टी पॉलिटिक्स के साथ इतना ज़्यादा उनका मतलब जान पहचान है। इससे पहले भी उनके साथ बहुत सारा केसेस है, तो उनका बहुत पावर है, वो बहुत कुछ करते थे। डॉक्टर मोमिता को भी कहीं ना कहीं से थोड़ा बहुत हर एक चीज़ पता चल, पर उसको अपने में ले नहीं पाई क्योंकि वो बहुत ज़्यादा खुददार एक डॉक्टर थी।
ये सारे जो चीज़ें हुआ है ना, एक ऐसा नहीं हुआ है, पूरा प्लानिंग के साथ, प्लानिंग के साथ उस उनको उस रूम तक पहुंचा गया है, प्लानिंग के साथ सारे चीज़ें हुआ है। एक जैसे बोला सुसाइड हुआ है, उनको कितना बेरहमी से मारा गया है, आंखों से खून, चश्मा पूरा टूट के आंखों तक गया है, आंखों से खून, मतलब सोच रहे हो, नाक से खून, पूरा बॉडी पे इतना ज़्यादा पे सब टूटा फूटा हुआ है और पूरा पाँव पाँव को पूरा चीरा गया है। उनका बॉडी में जो स्पर्म मिला है वो किसी एक आदमी का नहीं है, बोला जा रहा है तेरह से चौदह आदमी का है। और डेट होने के बाद जब उनका सांस रुक गया उसके बाद भी उनके साथ रेप हुआ है। सोच सकते हो, मतलब ये जाहिल, ये क्या चीज है। जानवर के अंदर भी इतना सेंस होता है, वो लोग कभी इतनी गंदगी नहीं करते जितना ये, मतलब इसको कौन सा मतलब वर्ड नहीं है मेरे पास कुछ बोलने के लिए। और ये इतना लॉ देखो इंडिया का, पता जो पकड़ा भी गया है तो उसको भी क्यों अभी तक वो जिंदा क्यों है, उसको तो ऑन द स्पॉट उसको तो मार देना चाहिए, बट नहीं, सालों साल चलता रहेगा केस, माँ बाप आते रहेंगे जाते रहेंगे, फिर पार्टी पॉलिटिक्स पुलिस सब मिलके केस को दबा देंगे। वैसे ही तो चल रहा है, क्योंकि हमारे कोलकाता का सो कॉल सीएम ये बोल रहे हैं कि लड़की को तो अब वापस नहीं आ सकती है, तो लड़की के फैमिली के लिए दस लाख तो हम दे ही सकते हैं। सीरियसली तुम दस लाख देख के उसके माँ बाप को बेटी लौटा सकते, मतलब क्या बोलूं मैं इसके बारे में, कैसे कोई ऐसा बोल सकता है, वो भी तो एक औरत है। मतलब पार्टी पॉलिटिक्स इतना इस चीज को दबाने मांग रही है, कुछ नहीं होगा। ये हम लड़कियां ना सेफ कहीं पे भी नहीं है, अपना वर्क प्लेस में भी कोई अगर सेफ ना हो तो कहाँ जाए। डॉक्टर जो हम लोग की जिंदगी बचाते हैं उसका ही जान चला जा रहा है। मैं हर एक मेरी जो सिस्टर जो देख रहे हैं, हर एक को मैं एक ही चीज़ बोलूँगी, अपना दिमाग और अपना आंखें खुली रखो, किसी पे भी ब्लाइंडली ट्रस्ट मत करो। कोई दोस्त नहीं है, कोई प्यार मोहब्बत नहीं है, सब भाड़ में जाए। जान है तो जहान है। और आजकल जब से टिकटॉक ये आया है ना, तब से ना पूरा बेड़ा कल करके रखा है, क्योंकि इन्फ्लुएंसर क्रिएटर को किस कुछ चीज़ सिखाना चाहिए। अभी तो इतना चीज़ें बिगड़ गया है क्योंकि सोशल मीडिया में सेक्स कैसे किया जाता है, कैसे पोज दिया जाता है, क्या खा के सेक्स किया जाता है, इतना गंदा गंदा अश्लील वीडियो तो जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं ना, वो लोग भी रील्स चलाते हैं, तो वो लोग तो देख रहे हैं ना, सबका हार्मोन है बॉडी में, तो वो लोगों के दिमाग में क्या असर जा रहा है। गुड टच बैड टच, ये सारे ड्रामा तो हम लोग तो सिखा देते हैं। रील्स जो बनाते हैं तब क्यों बच्चे लोगों को हाथ में फ़ोन दिया जाता है, वहीं पे स्टॉप क्यों नहीं लगाया जाता है? और इतना ज़्यादा मैं क्या बोलूँ, हाँ पब्लिक लोगों का भी बहुत दोष है पता है, क्योंकि मैं ये चीज़ बोलना नहीं चाहती थी, बट आज जब मैं बोल रही हूँ तो मैं बोलूँगी, चाहे किसी को बुरा लगे तो लगे। हमारे सो कॉल यूट्यूबर या फिर इन्फ्लुएंसर इंस्टाग्राम में एक पर्सन ऐसा है जो 11 साल का लड़की का ऑलरेडी रेप किया है, खुला घूम रहा है दो बीवियों के साथ, और मिलियंस में व्यूज है, मिलियंस में उसके पास सब्सक्राइबर है, मिलियंस में उसके पास फॉलोअर्स है। तो ये मिलियंस कहाँ से आते हैं? पब्लिक ही ना, पब्लिक को पता है और रेपिस्ट है, क्योंकि प्रूफ के साथ इंटरनेट पे सारे चीज़ है। बट पार्टी पॉलिटिक्स पैसा पावर तो आज़ादी के साथ घूम रहा है, और वहाँ उसको जनता इतना सपोर्ट कर रहे हो रेपिस्ट को कि बिग बॉस तक पहुँच गया। और यही जनता फिर कमेंट करेगा, कोई अगर एक लड़की अगर छोटा सा ड्रेस पहन लेगी तो उसको कितना कुछ बोला जाएगा, जाके उसको कुछ नहीं बोलते हो। और उन लोगों का ही कमेंट बॉक्स देखोगे, justice for ten years old baby, क्या जस्टिस? तुम लोग उसको देखोगे, उसको फॉलो भी करोगे, उसको आगे भी बढ़ाओगे, किस चीज़ का जस्टिस? जनता के पास पावर होती है, अगर कानून कोई चीज़ को सीरियसली नहीं ले रहे हैं तो अगर हम लोग चाहे सब एक दूसरे का साथ देके तो क्या हम लोग जस्टिस नहीं दिला सकते? हम लोग वो सारे इंसान को क्यों फॉलो करें, क्यों देखें? रेपिस्ट को हम लोग व्यूज दे, रेपिस्ट को हम लोग मिलियंस में लेके जाए, आसमान तक छुए, क्यों फॉलो करते हो? एक ग्यारह लाख, ग्यारह करोड़, ये सारे चीज जो अकाउंट होता है ये कहीं ऐसे ही हो जाते हैं, एक एक पर्सन जुड़ के ही तो मिलियंस में जाते हैं ना, तो क्यों कैसे चला गया? अगर वो एक एक मिलियंस को जब पता चला कि ये रेपिस्ट है, हर एक इंसान को पता है, तो उसको अनफॉलो करके आसमान पे जैसे उसको चढ़ाया गया तो उसको जमीन में क्यों उतार के उसको जस्टिस क्यों नहीं दिलाते? ये चीज़ नहीं कर सकते।
नहीं करेगा। बट एक लड़की अगर कुछ कर ले तो ज्ञान देने के लिए दस लड़की और आ जाएगी, अरे ये तो एक कल, ये इतना तक एक लड़की दूसरी लड़की का कली कलुट्टी है, इतना कपड़ा पहनती है, अरे कैसी है वैसी है, ये सारी चीज़ करने में ही तो बिजी है। एक दूसरे को सिर्फ ताना मारो, एक दूसरे के लिए बुरा बोलो, यही सारी चीज़ में ही जिंदगी जा रही है ना। और जब कोई मर जाता है तो स्टेटस लगा दो, डॉक्टर मोमिता के साथ जो हुआ कोलकाता के लिए अभी पूरा दुनिया में स्टेटस लगाया जा रहा है, पूरा दुनिया में बातें चल रही है। पर एक्चुअल में जब कुछ करना आता है तब तो हम लोग कुछ करते नहीं है। क्यों क्यों इतना, मतलब इतना किस चीज़ का, मतलब किस चीज़ के लिए हम लोग इतना एक दूसरे से जलते हैं? क्यों हम लोग एक साथ मिलके कुछ क्यों नहीं कर सकते, कुछ अच्छा नहीं कर सकते, कुछ अच्छा नहीं बोल सकते? किसी को दिल दुखाना क्या ज़रूरी है? आज मैं आप लोगों के सामने वीडियो बना रही हूँ। आज दो दिन पहले अगर कुछ होता, मेरे चैनल पे कोई मुझे दोबारा देख पाता, मैं तो दुनिया में ही नहीं होती। आज मैं बातें कर रही हूँ, ये ना मेरा गाइस, ये जो मैं अभी बातें कर रही हूँ ना, बहुत हिम्मत जुटा के कर रही हूँ, नहीं हो रहा था। मैं यहाँ पे तीन चार बार बैठी उठ के चली गई, बट मैं कर रही हूँ ताकि जो लोग मुझे प्यार करते हैं, समरीन दी बुलाती है, आप ही बुलाती है, कम से कम उन लोगों को थोड़ा बहुत हिम्मत मिले कि हाँ हम लोग भी बाहर जाके पैनिक नहीं करेंगे, अपने आप को कुछ सिचुएशन अगर है तो वहाँ से बचा सकते हैं। You know, किसी के लिए हम लोग अच्छा नहीं कर सकते हैं, कोई बात नहीं, किसी के लिए बुरा भी नहीं करना चाहिए। और बुरा पता है कब होता है? सोशल मीडिया में बातों से ऐसा ऐसा बातें बोला जाता है, जज किया जाता है कि तोड़ के रख देता है। लोग बिना जाने सुने कुछ भी बोलते हैं, कुछ भी बोल के चले जाते हैं। और आप लोग भी कभी खोल के देखना किसी का भी कमेंट बॉक्स, सब लड़कियां ही होती है, लड़के कुछ नहीं बोलते। लड़कियां इतना क्यों एक दूसरे के दुश्मन है, मुझे तो समझ में नहीं आता है क्यों। जहाँ पे बोलना चाहिए वहां पे तो आप लोग बोलते नहीं हो, रेपिस्ट को आप लोग हीरो बना दे रहे हो और फिर बोल रहे हो जस्टिस चाहिए। नहीं मिलेगा जस्टिस, ऐसे करके जस्टिस मिलेगा?
कितना केस आया, कितना कितना रेप चीज़ हुआ, आज तक किसी का कुछ हुआ है? नहीं हुआ है, क्योंकि ये इंडिया है। यहाँ का बोलते हैं कानून, यहाँ का पुलिस, यहाँ का पॉलिटिशियन हम जैसे आम जनता के लिए नहीं है। ये डॉक्टर ममिता के साथ जो हुआ, ये अगर कोई बड़ा बिजनेसमैन होता, पॉलिटिशियन होकर, आपको लगता है ये दस ग्यारह दिन जाता, दो दिन में काम तमाम। बट ये तो एक नॉर्मल घर से है ना, जिसकी बेटी गई तो गई, उन किसको क्या फर्क पड़ता है। आज पूरा देश रो रहा है वो सिचुएशन देख के, पूरा देश, लड़की लोग डर गई है, स्कूल जाने से पहले सोच रही है, कॉलेज जाने से सोच रही है, जॉब कर जाने से सोच रही है। मैं चार साल से जॉब कर रही हूँ, मेरा वर्क प्लेस बहुत ही सेफ है, सब कोई बहुत ही अच्छा है, टच वुड, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर ट्रस्ट मी डर लग रहा है कि क्या पता अभी कभी भी वॉशरूम जाना होता था चली जाती थी, अब लगता है, अभी सोच रही हूँ कि अब जाऊंगी तो किसी के साथ जाऊंगी, नहीं तो ज़्यादा पानी नहीं पीऊंगी ऑफिस टाइम में, एकदम वॉशरूम ज़्यादा जाना नहीं है, खाली जगह पे जाना नहीं है। ये सारी चीज़ दिमाग में आ रहा है। मेरी हर एक सिस्टर से एक रिक्वेस्ट है, डॉक्टर ममिता के साथ जो हुआ, हम लोग उनके लिए दुआ कर सकते हैं कि, कि उनके माँ बाप को सब्र दे अल्लाह, और उनका आत्मा को शांति कैसे मिलेगी। हम लोग जितना भी दुआ कर, उनको जस्टिस जब तक नहीं मिलेगा, इंसाफ नहीं मिलेगा, उनका आत्मा को भी शांति नहीं मिलेगा। इतना बेरहमी से उस डॉक्टर को मारा गया है। कोलकाता में ऐसा केस फर्स्ट टाइम हुआ है। कोलकाता में ऐसा पहले ना, मतलब मैंने कभी सोचा नहीं था। सात आठ साल हो गया है मेरा कोलकाता में, कभी लगा ही नहीं कि कोलकाता इतना मतलब डेंजर है, यहाँ पे इतना अनसेफ है, क्योंकि मैंने शुरू से ही अपने आप को बहुत ही लिमिटेड फ्रेंड के साथ, और मैंने अपने लाइफ को ना बहुत ही सेफली जिया है। मेरा कोई बैड हैबिट नहीं है, मैं अकेली रहती हूँ, मेरा बाहर भी नहीं जाना होता है, मेरा से भी एक ले दे के एक ही दोस्त है जो मेरा घर वालों को भी पता है, अदरवाइज़ और कोई नहीं है। क्योंकि मैंने अपने लाइफ में बहुत <laughs> बड़ा बड़ा धोखा भी खाया है सिर्फ लड़कियों की वजह से। सो ट्रस्ट नहीं है किसी दोस्त वोस्त के ऊपर। और एक चीज़ इम्पॉर्टेंट, हम सबको लड़कियों को बहुत बीमारी होती है, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम लगा रहता है। कभी भी डॉक्टर के पास जाना हो तो गायनेकल डॉक्टर के पास जाना, अगर आपको गायनेकल प्रॉब्लम है तो लेडी डॉक्टर के पास जाना, कभी भी लड़का डॉक्टर के पास मत जाना, क्योंकि आपके पास ऑप्शन तो होगा, हर एक सिटी में लड़की डॉक्टर गायनेकोल मिल जाती है, क्योंकि आपका प्राइवेट पार्ट को भी बहुत सारा प्रॉब्लम्स होता है, टच किया जाता है, देखा जाता है, बहुत सारा चीज़। अभी ऐसा हो गया है कि कौन कैसा नज़र में देख रहा है, नहीं देख रहा है, तो अपना सेफ्टी पहले है। डिस्पेंसरी में जाओ तो अकेले मत जाओ, किसी को भी घर पे कोई भी साथ ले लो। और एक चीज़ जो मैंने ये चीज़ पर्सनली जो फील किया, कुछ भी गलत होना होता है आपके पास साथ, तो हम लोग का सिक्स सेंस ना थोड़ा सिग्नल देता है, पर हम लड़कियां भी अजीब है, बेवकूफ़ है, इग्नोर कर देते हैं, काम को पहले रखते हैं कि काम करना है, अरे छोड़ो ऐसा ऐसा करके इग्नोर करके उस चीज़ को करने लगते हैं, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होता ही है। मेरे साथ भी उस दिन लग रहा था, दिल घबरा दिल घबरा रहा था, अजीब सी बेचैनी लग रही थी, बट काम को फर्स्ट रखा और मैं चली गई और इतना बड़ा हादसा होने से बच गया। तो कभी भी अगर सिक्स सेंस आपका कुछ बोल रहा है, कुछ सिग्नल दे रहा है कि आपको अच्छा नहीं लग रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, बट आपका बहुत ज़्यादा अगर इम्पोर्टेंट काम हो तो घर के कोई एक इंसान को अपने साथ लो और बोलो कि तू मेरे साथ चल, और उसी इंसान को लेना जो फिजिकली फिजिकली और मेंटली दोनों में हेल्दी हो, एक्टिव हो। ऐसा नहीं है कि किसी बुजुर्ग को लेके जाओ, वो अपने आप को बचा बचाएगा या फिर आपको बचाएगा। तो किसी के साथ जाओ। और थोड़ा सा अगर रात हो रही है, थोड़ा सा अगर रात है तो अकेला वो चस्का के साथ मत निकलो सोशल मीडिया देख के कि लड़का लड़की एक समान है, हम लोग जाएंगे अपना मर्जी से घूमेंगे, ज़िंदगी जाएगी कोई मर्जी, क्योंकि हम लोगों को फ्रीडम नहीं है, हम लोगों को जीने का हक ही नहीं दिया है बचपन से भी। तो ऐसे ही हम लोगों को कितना सारा रोका टोका, लड़की ये लड़की वो, ऐसा मत कर वैसा मत कर, हम लोगों पे बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्शन हर चीज़ में होता है। और अभी ऐसा है, सेफ कैसे हो सकते हो? तो अपने जान अपने हाथ पे है, अपने इज्जत भी अपने हाथ पे है। और जो टीनेजर गर्ल है, जो टीनेजर जो वीडियो देख रही है, अभी मैं इतना ओपनली कभी कुछ बोलती नहीं हूँ, पर ये सारे चीज़ देख के एक ही चीज़ बोलूँगी, प्लीज़ पढ़ाई लिखाई करो, सो कॉल लव के चक्कर में मत जाओ और फिजिकल रिलेशनशिप में मत जाओ, लाइफ बर्बाद हो जाएगी। क्या पता आपको लेके कहीं पे बेच दे, प्यार मोहब्बत सिखाए, कुछ वीडियो बना ले, आपका फ़ायदा उठा ले, किसी और के साथ कुछ कर ले, कुछ भी हो सकते है, किसी के ऊपर ट्रस्ट नहीं कर सकते हो। तो अपना माँ बाप को और अपना इज्जत को संभाल के रखो, पढ़ो लिखो, अपने ऊपर फोकस करो, सोच समझ के करो। पांच उंगली बराबर नहीं होता है, ऐसा नहीं है कि सारे लड़के खराब है, नहीं, सारे लड़के खराब नहीं है। जितना प्रोटेस्ट में पूरा कोलकाता जमा हुआ था, मेरा बिल्डिंग में सब कोई हम लोग साथ में गए थे, एक साथ गए थे, सब इतने ज़्यादा अच्छे लोग थे, पूरा दुनिया सब तो भाई बन चुका है मोमिता का, डॉक्टर मोमिता के लिए सब कोई एकजुट होकर लड़ रहे हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं, तो सब खराब नहीं है।
पर पांच उंगली बराबर भी तो नहीं है। कौन का किसके दिमाग में क्या चल रहा है नहीं चल रहा है क्या पता। लोगों को भोली भाली लड़की को फंसा के बोलते शादी करेंगे, मानने चल भाग चलते, भाग चलने के नाम पे कितने लड़की ना जाने बिक गई है, जाके कोठे पे जाके बैठा देता है। तो बहुत सारा चीज़ें होती है। थोड़ा सा मैं ये सारे चीज़ आप लोगों के साथ डिस्कस कर रही हूँ ताकि आप लोग थोड़ा सा चीज़ों को, जैसे मैं समझ रही हूँ, मैं चीज़ों को अब से और ज़्यादा, मतलब जैसे कि मैं अभी और ज़्यादा अपना ख्याल रखूँगी हर एक चीज़ के लिए, वैसे मैं चाहती हूँ आप लोग भी ख्याल रखो, आराम से रहो। जहाँ पे ज़रूरत है कि माँ बाप को लेके जाना है या फिर दीदी दादा कोई भी, उन सबको लेके जाओ। अकेला कुछ भी उतना मत करो। थोड़ा सा न्यूज़ देखो, पूरा दिन रील्स देख के ज़िंदगी बर्बाद करने से अच्छा है कुछ न्यूज़ देख लो। ऐसा नहीं कि रील्स देखने मना कर रही हूँ, देखो जो मोटिवेट करे, जो कुछ सिखाए, जिससे कुछ सीखो, ना कि मुजरा करने वाले को देखो, कुछ सीखने के लिए देखो, तुम्हारे लाइफ में वही काम आएगा। और अच्छे से रहो। और एक रिक्वेस्ट है, मैंने ऐसा कभी कभी भी नहीं कोई वीडियो में नहीं बोला, इस वीडियो को ना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, ताकि जितने भी सारे लड़की है थोड़ा अलर्ट रहे, थोड़ा सा कुछ इन्फॉर्मेशन मिल सके, कुछ हेल्प हो सके, that's it. और कोई ये नहीं है। थोड़ा इस वीडियो के लिए मैं एक हम्बल सा आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगी प्लीज़, ताकि क्या पता किसी की लाइफ सेव हो जाए। और डॉक्टर मोमिता के लिए दुआ करना ताकि उनको इंसाफ मिले। और हम लोग को रुकना नहीं है गाइज, हम लोग का एक पोस्ट से, हम लोगों का एकता से कुछ भी हो सकता है। पब्लिक अगर चाहे ना तो कुछ भी हो सकता है, पर सबको मिल के करना होगा, एक अकेला कोई नहीं कर पाएगा। और अभी जो प्रोटेस्ट चल रहा है हर एक सिटी में, हर एक गांव में, ये प्रोटेस्ट अगर रुक गया कुछ नहीं, सब खत्म। ये प्रोटेस्ट रुकना नहीं चाहिए। ऐसे ही ये प्रोटेस्ट अगर चला जाता रहेगा तो क्या पता फर्स्ट टाइम किसी बेटी को इंसाफ मिले। और ऐसा इंसाफ होना चाहिए और ऐसे ही सज़ा होना चाहिए कि रेप करने से पहले लोग, करने से पहले क्या सोचे भी ना, इसको रुक आप जाए। जस्टिस ऐसे ही होना चाहिए, इंसाफ ऐसा नहीं है कि फांसी दे दिया, गोली मार दिया।
अब अगर जस्टिस हो तो ऐसे इंसाफ होना चाहिए और ऐसे ही जो भी घिनौना हरकत किया है उसके साथ इतना गंदी तरीके से उसको भी मारा जाए और उसको भी तड़पा तड़पा के मारा जाए कि बाकी जो लोग हैं, जो रेपिस्ट है, जो गंदे निगाहों से बच्चे को भी नहीं छोड़ती, आठ साल के बच्चे से लेके सत्तर साल की बुजुर्ग को भी रेप करते हैं, किसी को नहीं छोड़ते हैं रेपिस्ट। इसका नियत, इसका आंखें इतनी गंदी होती है। तो ऐसा गुनाह का कोई माफ़ी नहीं है, ऐसा गुनाह ऐसे तरीके से इसको सज़ा दिया जाए ताकि लोग करने से पहले सोचें। बाहर के कंट्री में कितना अच्छा रूल्स है, अगर चोरी किया जाए तो हाथ काट देते हैं, रेप किया जाए तो ऑन the spot मार दिया जाता है। और हमारे इंडिया में सालों साल केस चलते हैं, फिर बंद किया जाता है। बस यही इंसाफ होता है, यही जस्टिस होता है। होप सो इस बार ऐसा ना हो, इस बार हम लोग सब मिलके एक दूसरे का साथ देंगे। इस प्रोटेस्ट को हम लोग ऐसे ही मतलब सपोर्ट करेंगे। देखो लाइफ है, सब कोई मूव ऑन होगा। आज मैं बोल रही हूँ, आज मैं आप लोगों के साथ बातें कर रही हूँ, कोई और कर रहा है, हम कर रहे हैं, आप कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, पर कब तक ये सारी चीज़, कब तक? एक हफ्ता, दो हफ्ता या फिर दस दिन, चलो मान लिया तीन महीना, उसके बाद तो सब बिजी हो जाएंगे, मूव ऑन तो सब कोई करेगा। तो जितना जल्दी हो सके ये केस अगर सॉल्व हो जाए और जितना जल्दी हो सके उस माँ बाप को रूह को तभी सुकून मिलेगा, उस बेटी को और उस माँ बाप को दिल को भी तब सुकून मिलेगा जब उसका बेटी का कातिल को भी तड़पा के मारा जाए, तभी जस्टिस मिलेगा। दस लाख दे के बेटी तो नहीं आएगी, पर दस लाख से <laughs> ममता बनर्जी बोल रही है फैमिली के लिए कुछ कर सकते हैं। सीरियसली फैमिली के लिए ऐसा है हमारे नेता, हमारे कोलकाता के सीएम। ये वीडियो ना मैं बहुत हिम्मत करके बना रही हूँ, क्योंकि ये वीडियो बहुत हिम्मत करके बना रही हूँ और मैं आप लोगों को मतलब वर्ड से ना समझा पा रही हूँ, नहीं पा रही हूँ, या फिर आप लोग समझ पा रहे हो मुझे पता नहीं है, पर आप लोग सोच नहीं सकते कि ये कुछ दिनों में क्या हुआ और मतलब क्या क्या फील कर रही हूँ मैं, क्योंकि मैं ज़्यादा मैं टूटना नहीं चाहती, किसी को अपना वीकनेस में दिखाना नहीं चाहती हूँ। मैं कभी किसी को नहीं दिखाती हूँ, मैं ऑलवेज I am strong. मैं कैमरा के सामने आप लोगों के साथ वीडियो शेयर करती हूँ, हमेशा मैं अपना हैप्पी वाला पार्ट दिखाती हूँ, स्माइल के साथ ही करती हूँ। अदरवाइज मेरा बैक ऑफ द माइंड क्या चलता है, मेरा लाइफ में क्या चल रहा है, नहीं चल रहा है, मैं दिखा भी नहीं चाहती हूँ, क्योंकि मैं अगर बोलने में आ गई, मैं अगर कुछ ऐसा पब्लिकली चीज़ें आ रही तो लोग जज करने लगेंगे, क्योंकि लोग जजमेंटल बहुत है। सोचते सब मेरे को जो लोग सपोर्ट करते हैं, प्यार करते हैं, वो मेरे को समझेंगे, बट उसके साथ साथ दोस्त लोग आ जाएंगे मेरे को और कुछ गलत बोलने के लिए। तो इसीलिए मैं कभी कुछ शेयर नहीं करती। पर ये जो मैटर हुआ ये मैं बहुत हिम्मत के साथ शेयर कर रही हूँ, ताकि सामने वाले मेरी जितनी बहनें देख रहे हैं सबको थोड़ा बहुत हिम्मत मिले, सबको ये अलर्ट हो जाए। और उबेर ओला कुछ भी करो, रैपिडो करो, कभी भी अगर कोई बोलता है कि ओटीपी कैंसिल करना है, अगर कुछ भी ऐसा बात करे, पैनिक नहीं करना है। जस्ट आपको खुद से झूठ झूठ बोल के, एक फ़ोन है तो उसी में ही बात करना है और एकदम चुपचाप से उस जगह से निकलना है, जैसे भी करके हो। और लड़का का नाम नहीं लोगे कि लड़का दोस्त आएगा ही हो, हमेशा लड़की का ही बोलना, क्योंकि लड़की का ही तो लेके जाते हैं। और हमेशा केयरफुल रहना और कोशिश करना मत जाओ, पब्लिक बस में जाओ। उस दिन पब्लिक बस नहीं थी क्योंकि इतना बारिश था, इसलिए मैं ओला कर रही थी। बट अब मेरे को इतना ऐसा सबक मिला है, अब तो ओला उबेर से दूर की बात है, अकेला कहीं पे जाने के लिए भी डर लग रहा है। और डॉक्टर मोमिता के लिए दुआ करना, क्योंकि हम लोग यही अभी कर सकते हैं। और जल्द से जल्द होप सो कि इस बार हमें सरकार डिसअपॉइंट ना करे, इस बार एटलीस्ट एक बेटी को तो इंसाफ मिले। अगर एक को इंसाफ मिलेगा और जस्टिस ऐसा मिलेगा तो दोबारा शायद ऐसा केस ना हो। हिस्ट्री में लिखा जाए, हिस्ट्री में तो लिखा जाएगा इतना जैसे रेप हुआ है, जिन बेरहमी से उनको मारा गया है, एक बेहतरीन डॉक्टर को हम लोगों ने खो दिया। तो ऐसा चीज़ें सरकार हमें सुनते नहीं है, पर वोट के टाइम पे वोट मांगने आ जाते हैं। हम लोग ही सरकार बनाते हैं तो हम लोग ही बिगड़ सकते हैं। पब्लिक चाहे तो कुछ भी कर सकते हैं, पर पता है पब्लिक में एकता नहीं है। सिर्फ बोलने वाली बात होती है, पब्लिक में एकता नहीं है। अगर होता तो बहुत सारा चीज़ अच्छा ही होता। और अभी सोशल मीडिया है तो बहुत सारा चीज़ आप लोग भी समझ सकते हो, देख सकते हो, पब्लिक में एकता नहीं है। एक्चुअल में बात यही है, पब्लिक को पता नहीं इस बारे में और क्या ही बोलूँ। आप लोग ये मत सोचना कि मैं वीक हो गई हूँ, मैं कैसे वीक हो सकती हूँ। अभी तो मेरा एक नया सा फैमिली का शुरुआत हुआ है। आप लोग मुझे इतना प्यार करते हो, सपोर्ट करते हो, मुझे बहुत अच्छा लगता है जब समरीन दी कोई बुलाती है, बोलो अब समरीन आप ही कोई बुलाते हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है। मैं थोड़ी सी सेंसिटिव हूँ गाइस, पता है मैं कमेंट पढ़ के भी रो लेती हूँ, पर आप लोगों के साथ कभी वो सारी चीज़ शेयर नहीं किया। आज थोड़ा सा भावुक हो गई हूँ बस।
चलो वीडियो को यहीं पे मैं ख़त्म करती हूँ। अपना ध्यान रखना, अच्छे से रहना और डॉक्टर मोमिता के लिए हम लोगों को रुकना नहीं है, जस्टिस के लिए हम लोग को नारा लगाना है। हम लोग जस्टिस के लिए हमेशा डॉक्टर मोमिता के लिए, बाकी जितने भी सिस्टर्स हैं सबके लिए हम लोग एक साथ, हम लोग जस्टिस के लिए लड़ेंगे, क्योंकि जस्टिस तो मिलनी चाहिए। ऐसा अगर होता रहेगा हम लोग का आजकल आने वाले फ्यूचर कभी भी सेफ नहीं होगा। हर रोज़ किसी ना किसी को रेप, मर्डर, ये सारी चीज़ से गुजरना होगा। और अभी तो ना बहुत आम चीज़ हो गया है, अभी इतना आम चीज़ हो गया है, लोगों का हिम्मत और बढ़ रही है। अभी अगर रोका नहीं गया ना तो ये चीज़ और बढ़ेगी। कल को माँ बाप भी स्कूल कॉलेज जाने से ना डरेगा बच्चा, बेटी फिर यही होगा, बेटी बचाओ बेटी बचाओ ना, बेटी पैदा करने में भी लोगों को डर लगेगा कि क्या पता कल को रेप कर ले मेरा बेटी को। सॉरी, मैं रोना नहीं चाहती थी, पर अपना ध्यान रखना सब। बाय।